कि दिल्ली के ओर चलते हैं जापरी आई सीजी मेरा अउल गांदी मीडिया से रुबरू हो रही है कि सच्चाई यह है कि महिला अरक्षन को आज किया जा सकता है 33% आज जो सीट्स हैं लोग सभा में विदान सभा में वो महिलाओं को दी जा सकते हैं कोई complicated मामला नहीं है मगर सरकार वो नहीं करना चाहती है सरकार ने यह देश के सामने रख दिया है मगर reality यह है कि इंप्लिमेंट आज से 10 साल बाद होगा यह भी नहीं मालूम की होगा या नहीं होगा तो एक प्रकार से यह distraction tactic है diversion tactic है diversion किस चीज़ से हो रहा है diversion OBC census से हो रहा है मैंने parliament में सिर्फ एक institution के बारे में बात के वो जो हिंदुस्तान की सरकार का center है core है जो हिंदुस्तान की सरकार को चलाता है cabinet secretary and secretaries और उसमें मैंने एक छोटा सा सवाल पूछा प्रधान मंत्री कहते हैं कि वो OBC के लिए बहुत काम कर रहे हैं अगर प्रधान मंत्री इतना काम कर रहे हैं तो नब्बे में से नब्बे लोगों में से सिर्फ तीन लोग OBC community से क्यों है पहला सवाल दूसरा सवाल मैंने यही analysis बजट को देखके की कि यह पूरा हिंदुस्तान का budget किया है और यह जो OBC officers हैं यह इस budget में से कितना control कर रहे हैं और क्या control कर रहे हैं आदिवासी क्या control कर रहे हैं दलित क्या control कर रहे हैं OBC हिंदुस्तान के 5% budget को control कर रहा है OBC officers तो मुझे बात समझ नहीं आ रही है प्रधान मंत्री हर रोज OBC के बात करते हैं OBC प्राइड की बात करते हैं मगर OBC के लिए किया किया अब जब मैंने यह बात बोली उनका रिस्पॉन्स बड़ा इंट्रिस्टिंग है वो कहते हैं कि लोक सभा में हमारा representation है लोक सभा में representation का क्या लेना दिना है मैं कह रहा हूं कि budget decisions जो लेते हैं जो budget को officers दें जो budget को control करते हैं फाइव परसेंट ओबीसी निर्णे ले रहे हैं और मैंने सिर्फ ये सवाल पूछा क्या हिंदुस्तान में ओबीसी के आवादी पांच परसेंट है ये मैं जानना चाहता हूँ अगर पांच परसेंट है तो फिर वो ठीक है उसको मैं एकसेप्ट करने के लिए त्यार हूँ मगर पांच परसेंट से जादा है तो मुझे ये पता लगाना है और एक बार मैं मन बना लेता हूँ मैं छोड़ता नहीं हूँ मुझे ये पता लगाना है ये उबीसी हिंदुस्तान में कितने हैं और जितने हैं उतनी भागीदारी इनको मिलनी चाहिए अब आप किसी ब्लो के MP से पूछ लीजिए कि वो कोई decision लेता है कोई कानून बनाता है कोई कानून बनाने में भाग लेता है किसी से भी पूछ लीजिए बिल्कुल नहीं ना Congress का MP इस लोकसभा में ना BJP का MP ना कोई और India का MP कोई decision लेता है मतलब MPs को जैसे मंदिर में मूर्तिय होती है वैसे मूर्तिया मना रखी है और OBC की वहाँ पे मूर्तिया भर रखी है मगर power बिल्कुल नहीं है देश को चलाने में कोई भागीदारी नहीं है ये सवाल मैंने उठाया है कि क्या और हर हर OBC युवा को ये समझना है कि क्या आपको इस देश को चलाने में भागीदारी मिलनी चाहिए हाँ या ना अगर मिलनी चाहिए तो क्या आपकी अबादी 5% है हाँ या ना ये सवाल है और डिस्ट्रैक्शन इस बात से हो रहा है बीजेपी को ये जो दो पॉइंट्स हैं महिला और अरक्षन वाले डिलिमेटेशन और सेंसर्स इनको हटा देना चाहिए और एकदम महिलाओं को जो इज़त मिलनी चाहिए जो रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए जो भागीदारी होनी चाहिए उनको एकदम वो कर दे और कास्ट सेंसर्स का जो हमने डेटा निकाला था उसको पब्लिक कर दे तो सारे हिंदुस्तान के OBC युव को अपने अगले भाशन में ये कहना है ये समझाना है देश को कि हिंदुस्तान के सबसे जरूरी 90 अपसर जो हैं उन में से सिरफ तीन OBC क्यों हैं ये में सवाल है और मैंने दलितों और आदिवाजी के बात ही नहीं की अभी अंडियाजी में कया देता हूं तो बजी पी केम अप विध दीविख दीविज पूरी 60 अचों सिरूरी फिरूरी प्रीज तेस इस विध वी एपार वहाई प्रेश प्रेविशाए घुर्ण है